हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rajasthan CHO result 2020 के बारे में। जैसा कि दोस्तों CHO result को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है और यह अपडेट आपकी रिज़ल्ट को लेकर है जो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट अपडेट है और रिज़ल्ट को लेकर जो है बहुत ही बड़ी अपडेट आई हुई है जो 100 परसेंट एकदम सच होने वाली है। तो इस वीडियो में मैं आपको रिज़ल्ट जारी होने की एकदम एग्जैक्ट डेट बताने वाला हूँ और ये एग्जैक्ट डेट एकदम प्रूफ के साथ मैं आपको बताऊँगा कि आपकी जो है रिज़ल्ट कब तक डिक्लेयर कर दी जाएगी। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि भरत बेनीवाल जी के तरफ से चार तारीख को बहुत बड़ी आंदोलन की गई थी, nhm ऑफिस में, स्वास्थ्य भवन में बहुत बड़ी आंदोलन की गई थी और उस आंदोलन से हमारी रिज़ल्ट को लेकर क्या परिणाम आ रहा है और वहाँ के कर्मचारी ने रिज़ल्ट ना जारी करने का अभी तक का क्या रीज़न दिया है और ये रिज़ल्ट कब तक जारी हो जाएगी, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में बताने वाला हूँ। कोई काफ़ी लोगों का ये भी कहना है कि इस भर्ती में घोटाला हो रहा है, सीटें बेची जा रही है, इसको लेकर भी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाला हूँ। पूरी इन्फॉर्मेशन पानी है तो इसलिए स्किप नहीं करना है, क्योंकि रिजल्ट और को लेकर बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। क्यों रिजल्ट अभी तक रोका गया है और क्यों नहीं अभी तक जारी किया गया है, क्योंकि हर जगह की रिजल्ट को जारी कर दिया गया है, एमपी में जारी कर दिया गया है, उसकी ज्वाइनिंग हो रही है, पर Rajasthan CHO result को क्यों नहीं हो रहा है, इसकी क्या वजह है, पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले कहना चाहता हूं दोस्तों, अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Rajasthan CHO से अगर कोई भी अपडेट आती है तो हमारे चैनल पर सबसे पहले आपको मिलती है। तो इसलिए दोस्तों अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर जरूर करिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जिस ग्रुप पर आपको शेयर करना है जरूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं कि CHO की रिज़ल्ट में अभी तक इतनी देरी क्यों हो रही है और कितनी देरी होने वाली है और इसमें भर्ती घोटाला हो रहा होगा कि नहीं होगा, इसको लेकर ये पूरी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे हैं कि भर्ती घोटाला हुआ है, पर दोस्तों भर्ती घोटाला हुआ है कि नहीं हुआ है, इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप आपको बताई जाएगी। तो इसलिए दोस्तों चलिए सबसे पहले मैं आपको कुछ अपडेट देता हूँ रिजल्ट से रिलेटेड, फिर उसके बाद हम बात करेंगे। तो जैसा दोस्तों काफ़ी लोगों का यह कहना है कि इस भर्ती में घोटाले हो रहे हैं, सीट भेजे जा रहे हैं, तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, ना इस भर्ती में घोटाले हो रहे हैं ना कुछ हो रहे हैं। कुछ कैंडिडेट जो है अफवाह फैला रहे हैं ट्वीट कर कर करे, चाहे फेसबुक पे पोस्ट डालकर, उसको लेकर जो है उसके लिए जांच भी हो रही है। पर दोस्तों ऐसा अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया है कि इस भर्ती में घोटाले हो रहे हैं। और जैसा कि दोस्तों जहां तक पता चल रहा है, और जैसा कि भरत बेनीवाल जी कल लाइव भी आकर इस पे कहे थे कि जो है ऐसा कोई कुछ नहीं है कि भर्ती में घोटाले नहीं हैं, जो कुछ अफवाहें फैलाई जा रही हैं, पर दोस्तों अभी तक इसके लिए कोई निष्कर्ष नहीं निकल कर आया है कि इस भर्ती में कोई घोटाले हो रहे, बिना कोई प्रूफ के साथ कोई नहीं कुछ हो रहा है। क्योंकि दोस्तों अगर सीट भेज जाते तो कुछ न कुछ तो हमारे हाथ में आता है, चाहे आपके पता चलता, किसी के पता चलता, पर ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ अफवाह है, इस पर आपको ध्यान नहीं दे रहा है। एन एच की जो सीट, सी एच ओ की जो सीट है उसे एक भी नहीं भेजे जा रहे हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इसकी रिज़ल्ट कब तक आएगी। इसको रिज़ल्ट को लेकर अभी तक की सबसे बड़ी अपडेट आ रही है। और दोस्तों सीट की चिंता मत करिए, सीट आपकी एक भी नहीं भेजी जा रही है। अगर दोस्तों सीट भेजी जाती तो 1500 सीट आपकी बढ़ाई नहीं जाती सी एच ओ भर्ती में, इसलिए सीट नहीं भेजी जा रही है, ना इसे कोई कर रहा है। तो दोस्तों अब मेन मुद्दा हो गया कि आपकी रिज़ल्ट कब तक आ जाएगी, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट डेढ़ दो महीने से इंतजार कर रहे हैं कि हमारी सी एच ओ की जो है रिज़ल्ट कब तक आ जाएगी, इसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब हो जाएगी, डेट डेट डिक्लेरेशन कब आ जाएगी। तो पूरी अपडेट पाने के लिए हम आपको अभी पूरी अपडेट देने वाले हैं, रिजल्ट से जुड़ी हुई है और ये बहुत ही ज़्यादा भयानक अपडेट है आपके लिए। तो चलिए सबसे पहले आपको वो अपडेट दिखाते हैं हम। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, फर्स्ट न्यूज़ इंडिया राजस्थान की जो चैनल है उन्होंने यह अपडेट दिया है और यह अपडेट आपकी जो है पाँच एक दो हज़ार इक्कीस की है, ये कल की अपडेट है। और इस अपडेट में हमारे रिज़ल्ट ना जारी होने का पूरा कारण लिखा है कि सी एच ओ की भर्ती के परिणाम के लिए क्यों इतनी लेट हो रही है। और दोस्तों करीब जो स्टूडेंट की जो भरनी, इसमें साफ-साफ ये कहा गया है कि जो स्टूडेंट है भारी मात्रा में जो ओ एम आर सीट में गलती कर चुके हैं और जो गोला भरना था उसमें काफ़ी गलती कर चुके हैं, इसके वजह से जो है इस परिणाम में अभी तक देरी आ रही है। क्योंकि दोस्तों वो नहीं चाहते हैं कि किसी भी कैंडिडेट की जो रिज़ल्ट में कुछ गलतियां हों और किसी तरह से वो जो है यह इस मामले को लेकर कोर्ट में जा सके। तो इसलिए दोस्तों इस पर पूरी निगरानी के साथ चेक हो रही है और इसमें पूरी दी गई है कि और जो आपकी पद निकाली गई थी 6310 के 10 पर, फिर मुख्यमंत्री का आदेश आने के बाद इसे पद को 7810 पे पद कर दिया गया और इसमें 80,000 से करीब जो है स्टूडेंट सी एच ओ की एग्ज़ाम को दिए थे। तो दोस्तों यही अपडेट इन्होंने कारण दिया है अभी तक रिजल्ट ना आने का। दोस्तों इसी से जुड़ा हुआ उन्होंने पहले भी यही कारण दिया था, पर दोस्तों उम्मीद किया जा रहा है कि जो है आपकी रिज़ल्ट अगर आप भरत बेनीवाल जी के अगर फेसबुक पेज पर जाएंगे तो उन्होंने साफ-साफ कहा है कि 12 तारीख से अगर 15 तारीख अगर सी एच ओ का रिज़ल्ट नहीं आता है तो इसको लेकर हम बहुत ही बड़ी आंदोलन करने वाले हैं और मुख्यमंत्री में मुख्यमंत्री के जो है उस पर घेराव करने वाले हैं। तो दोस्तों अभी तक का ये कारण आ रहा है जो मैंने आपको दिया है अपडेट पाँच एक दो हज़ार इक्कीस का अपडेट है। और इस अपडेट में क्यों नहीं कहा गया कि जो रिज़ल्ट के लिए कब तक आ जाएगी, ये सी एच ओ जो है कुछ नहीं कर रहा है और ना कोई डेट के अनाउंसमेंट कर रहा है कि इस तारीख तक जो आ जाएगी। पर भरत बेनीवाल जी ने साफ साफ कहा है कि अगर 12 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच में अगर आपकी रिजल्ट नहीं आती है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर तो इसके लिए बहुत ही बड़ा आंदोलन होने वाला है। और दोस्तों जो आंदोलन किया गया था 4 तारीख को, पर दोस्तों उसमें बहुत ही कम कैंडिडेट, लगभग 15 से 20 कैंडिडेट ही आए थे। दोस्तों अगर आप जयपुर के आसपास रहते हैं तो भरत बेनीवाल जी का पूरा साथ दीजिए, क्योंकि वो दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा एफर्ट लगा रहे हैं, इसलिए आपको उसमें आना शामिल बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों यही अपडेट निकल कर आ रही थी जो हमने आपको दे दिया। तो अगर आप कोई भी आती है आपकी Rajasthan CHO की तरफ से तो हमारे चैनल पे आपको सबसे पहले मिल जाएगी। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिस की भर्ती की कोई भी अपडेट आती है तो हम दे देंगे। और दोस्तों अगर आप जयपुर के आसपास रहते हैं तो भरत बेनीवाल जी का पूरा साथ दीजिए, क्योंकि वो काफ़ी एफर्ट लगा रहे हैं भरत बेनीवाल जी हमारी रिजल्ट को लेकर। तो इसलिए दोस्तों उन्होंने साफ साफ ये अनाउंसमेंट कर दिया है कि अगर 12 से लेकर 5 तारीख तक के बीच में नहीं आती है तो उसके लिए बहुत ही बड़ा आंदोलन किया जाएगा। तो यही अपडेट थी दोस्तों, इसे पूरा आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जो जो लिखा हुआ था मैंने आपको पूरी तरह से बता दिया है कि इसमें भारी मात्रा में प्रशासन दरअसल जुटी हुई है इस भर्ती की पद को जल्द से जल्द क्लियर करने के लिए। तो यही अपडेट थी जो दे दिया। आई होप आपको ये अपडेट पसंद आए। पसंद आए तो लाइक करिएगा और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि CHO result से लेकर कोई भी अपडेट आती है सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से तक शेयर की जाती है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।